And जय हिंद student, welcome back to your own channel SirTarunrupani। और आईसीएसई बोर्ड का एकमात्र सोल्यूशन है SirTarunrupani. तो अंग्रेजों ने कभी भी इसको फर्स्ट वॉर नहीं माना। They never considered as the war of independence. उनका मानना था कि ये कुछ सिपाही थे देश में, जिसको अंग्रेज सिपाही बोलते हैं, हम लोग आम भाषा में सिपाही बोलते हैं, अंग्रेज लोग उसको सिपाही बोलते हैं, है ना। तो सिपाही म्यूटिनी है, अर्थात सिपाहियों की बगावत है। They never considered as the war of independence. पर हम भारतवासी, हम इंडियन हिस्टोरियंस मानते हैं कि ये पहली आजादी की लड़ाई थी। तो अंग्रेजों ने किस तरीके से, किस तरीके से भारत में कब्जा किया, धीरे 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 राजाओं को लड़ाया, कब्जा किया। तो वैसे बहुत सारे कारण हैं, ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं कि हम अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो गए। हम सब भारतवासी अंग्रेजों से नाराज हो गए। उनमें से कुछ कॉजेज आना शुरू हो रहा है। सबसे पहला कॉज है पॉलिटिकल कॉज। हाँ, पॉलिटिकल कॉज, उसके अंदर आता है पॉलिसी ऑफ एक्सपेंशन। अंग्रेजों ने धीरे धीरे कंट्रोल करना शुरू किया इंडिया को। चार तरीके उन्होंने लगाए इंडिया को गुलाम बनाने के लिए, इंडिया को कंट्रोल करने के लिए। एक बात बहुत ध्यान देना है कि अंग्रेज कौन है यहां पर, अंग्रेज कंपनी है। जो हमारे भारत को गुलाम बना रहा है वह कोई यस ब्रिटिश कंपनी है, नाम है East India Company. East India Company ने भारत को गुलाम बनाने की प्रक्रिया शुरू की। उन्होंने तरीका लगाया आउटराइट वॉर, अर्थात युद्ध करो। पहले तो वो ट्रेडर बन के आए थे भारत में, भारत के राजाओं से परमिशन ली कि हम सिर्फ क्या करेंगे, ट्रेडिंग सेंटर्स खोलेंगे, फैक्ट्री डालेंगे, और धीरे धीरे पावरफुल बनते चले गए और शुरू किया युद्ध। तो सबसे पहले बैटल ऑफ बक्सर 1764 में, जिसमें बंगाल, बिहार और उड़ीसा ये तीनों राज्य की दीवानी, क्या दीवानी, वो दीवानी मस्तानी नहीं, नहीं, दीवानी मतलब होता है लैंड रेवेन्यू का राइट कलेक्ट करना, अर्थात लगान कलेक्ट करने का अधिकार अंग्रेजों के पास आ गया। हाँ हाँ, और क्या मिला, एंग्लो मैसूर वॉर में अगेन उन्होंने मैसूर जीत लिया, और एंग्लो सिख वॉर में उन्होंने पंजाब जीत लिया। तो इस तरीके से उन्होंने शुरुआत की इंडिया को जीतने की। हाँ, आउटराइट वॉर मतलब युद्ध करके। दूसरा तरीका क्या लगाया, सब्सिडरी अलायंस। सब्सिडरी अलायंस लगाने वाले व्यक्ति का तस्वीर देख सकते हैं, लॉर्ड वेलेस्ली, बहुत ही चालाक, शातिर। वैसे भी मैंने कहा अंग्रेज जो थे वो लोमड़ी की तरह थे। क्या लोमड़ी की तरह थे, और घात लगा करके हमला करते थे, चालाकियों से काम करते थे। इंडिया को उन्होंने बेईमानी, दगाबाजी, लूट फसाद करके लूटा। क्या लॉर्ड वेलेस्ली का एग्जांपल देता हूं। लॉर्ड वेलेस्ली जब वॉइसरॉय बने, देश के गवर्नर बने, मतलब इस कंपनी के गवर्नर बने और इंडिया को जब रूल कर रहे थे तो उन्होंने एक चालाकी की। क्या चालाकी की? कहा कि जो इंडियन स्टेट्स हमसे अलायंस करना चाहते हैं, हमारे साथ दोस्ती करना चाहते हैं, उनका हम स्वागत करते हैं और हमारी पॉलिसी है सब्सिडरी अलायंस, मतलब राजा ने अगर एग्रीमेंट साइन कर दिया मेरे साथ तो हम उसकी रक्षा करेंगे। हम मतलब कौन? ब्रिटिश। और रूलर्स को ब्रिटिश के को सुप्रीम पावर मानना पड़ेगा, उस राजा को जिसने हमारी, जो हमारी शरण में आया है। और वो राजा अपने, यस, वो राजा अपने किसको, अपने फॉरेन रिलेशन को हमारे पास सरेंडर कर देगा। मतलब उस राजा को जब भी किसी विदेशी देश से दुश-, दुश्मनी या दोस्ती करनी है, कौन डिसाइड करेगा? अंग्रेज डिसाइड करेंगे। और क्या होगा, अब वह किसी भी देश के साथ अलायंस नहीं कर पाएगा, किसी दूसरे राजा के साथ सांठगांठ नहीं कर पाएगा। और क्या करना अलाउड नहीं होगा, उसे किसी के साथ सीक्रेट ट्रीटी नहीं कर सकता। और तो और उसे एक ब्रिटिश रेसिडेंट को, एक ब्रिटिश नागरिक को अपने राज्य में रखना होगा। ये ब्रिटिश रेसिडेंट क्या होगा, सारी खुफिया जानकारी अंग्रेजों को देता रहेगा। तो एक तरह से राजा क्या एग्रीमेंट साइन करना मतलब गुलाम बनने के बराबर है, क्योंकि उसके पास से कोई पावर ही नहीं रहेंगी। और तो और उस राजा को अपने राज्य में अंग्रेजों की सेना को रखना पड़ेगा, उसका खाना पीना सब उसको भरना पड़ेगा। तो एक तरह से देखा जाए अंग्रेज की सेना मुफ्त में रहेगी, सारा खर्चा कौन करेगा? वो भारतीय राजा करेगा। सोचिए कितने चालाक हैं। मैंने कहा था लोमड़ी हैं अंग्रेज, मैं गलत नहीं कह रहा हूं। आइए और थोड़ा जाने इन अंग्रेजों के बारे में। हाँ, अरे गायब हो गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। और अंग्रेजों ने क्या किया, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स अप्लाई किया जी। डी से डॉक्ट्रिन, डी से डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी नाम के ब्रिटिश गवर्नर ने इसको इंट्रोड्यूस किया। हाँ, मैंने कहा ये लोग बहुत चालाक हैं। इसने एक नियम बनाया लॉर्ड डलहौजी ने कि अगर कोई इंडियन रूलर हो, कोई राजा हो भारत का, और उसके पास अपना कोई वारिस ना हो, कोई अपना वारिस नहीं हो, अर्थात कोई अपनी संतान ना हो जो राजगद्दी पे बैठ सके, तो उसके किंगडम को अंग्रेजी सरकार अर्थात ब्रिटिश कंपनी का वो राज्य मान लिया जाएगा। अरे ये कैसा नियम है अजीब सा, बच्चे मेरे होना है नहीं होना है, मेरा राज्य तुम्हारा कैसे हो सकता है? ये इंडियन रूलर्स को यस ओवर पावर करने का उनका एक चालाकी भरा तरीका था। इस तरह से उन्होंने रानी झांसी के साथ भी धोखा किया। हाँ, रानी झांसी जो कि झांसी नाम के राजा की रानी थी, हम्म, लक्ष्मीबाई जी, उनके पास अपनी संतान नहीं थी। जब राजा की अकाल मृत्यु हो गई, असमय मृत्यु हो गई, तो रानी के पास अपना कोई गोद, अपना कोई पुत्र नहीं था। और अंग्रेजों ने अपना झंडा लहराने के लिए आ गए वहां पर। ये देखिए अंग्रेज पहुंच गया रानी के दरबार में कि खाली करो दरबार, यहां पर अब ब्रिटिश हुकूमत चलेगी। रानी बोली ऐसे कैसे चलेगी भाई, आ जाओ, तुमको युद्ध लड़ना तो लड़ेंगे तुमसे, ऐसे तो ना तुम्हें राज्य दे देंगे। अरे राज्य मेरा, तुम कौन हो तो डिसाइड करने वाले।
यही हुआ ही, सच में ऐसा ही हुआ। ऐसा ही रानी लक्ष्मीबाई अंग्रेजों से युद्ध लड़ी। आइए थोड़ा सा इनके बारे में डिटेल बताऊंगा इसके बाद, इसीलिए कहा था पूरा वीडियो देखना है, तभी ये चैप्टर क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। कहानी के रूप में आपके दिमाग में क्या हो जाएगा, ये कहानी चले जाएगी, फिर आपको याद नहीं करना पड़ेगा, ठीक है, और वो चैप्टर पढ़ना भी नहीं पड़ेगा हिस्ट्री की बुक से। सच कह रहा हूं, पूरी बुक को मैंने एकदम सिंप्लीफाइड वर्जन में यहां ला दिया है। सच कह रहा हूं, एंटायर बुक ऑफ हिस्ट्री का एक एक चैप्टर हम ऐसे ही करने वाले हैं, बहुत मजेदार तरीके से करेंगे। हर एक चीज आपके पास सामने होगी, स्क्रीन पे होगी, with image and with all information. तो झांसी के साथ ऐसा किया तो सतारा को भी ऐसा ही कर दिया, जैतपुर के राजा के साथ भी यही किया, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर, इन सब राजाओं के साथ ऐसा ही डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नियम के तहत इनके राज्य को उन्होंने कब्जा कर लिया। तो आप सोचिए, किसी के राज्य को आप ऐसा कब्जा करोगे, राजा खुश होगा, वहां की प्रजा खुश होगी? जवाब है नहीं। तो बगावत तो करेगा ही करेगा, युद्ध तो तुमसे करेगा ही करेगा। एक और रीजन है और वो है अलेज्ड मिसरूल। इसका मतलब है इल्जाम लगाना कि आप लोग रूल अच्छा नहीं करते हैं, इसीलिए ये रूल हमको दे दीजिए। अवध के राजा पे उन्होंने इल्जाम लगाया, ऐसा लॉर्ड डलहौजी ने किया था। अवध के राजा, अवध वैसे यूपी को ही कहते हैं, यूपी का वो हिस्सा जो लखनऊ के पास का हिस्सा है उसे अवध कहते हैं। हाँ, जहां पे अयोध्या है, भगवान श्री राम का मंदिर, ठीक है ना, वही हिस्सा अवध है, है ना। असली में ओरिजिनल यूपी वही है, अवध। तो अवध को लॉर्ड डलहौजी ने इसलिए कब्जा कर लिया क्योंकि जो अवध अवध के राजा थे उन पे इल्जाम लगाया गया कि आप अच्छे से राज्य चला नहीं पा रहे हैं, और राजा की जो आर्मी थी, नवाब की आर्मी थी, उसको भी डिसबैंड कर दिया गया, सैनिकों को बेदखल कर दिया गया, और अंग्रेजों ने वहां के जमींदार की सारी लैंड भी अपने कब्जे में ले ली ताकि अधिक से अधिक लैंड रेवेन्यू लगान कलेक्ट कर सके। और खूब हाई लैंड टैक्स लगा दिया, फूड पे टैक्स लगा दिया, हाउसेस पे टैक्स लगा दिया, इवन फेरीज पे टैक्स लगा दिया, जो मार्केट्स होती है ना उन सब पे टैक्स लगा दिया। क्या करने के लिए? सिर्फ पैसा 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 अंग्रेजों ने ऐसा करने के लिए किया। आता है, ये तो पहला रीजन था कि किस तरीके से अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाने की कोशिश की, पॉलिटिकल कॉजेस चल रहा है। दूसरा पॉलिटिकल कॉज है disrespect shown to Bahadur Shah. हाँ, बहादुर शाह हमारे भारत के एम्परर थे उस समय। भाई जो दिल्ली का राजा है वह भारत का राजा है, और बहादुर शाह जो कि मुगल किंग थे, उनका पहले तो कॉइन से चित्र हटा दिया गया। हाँ, पहले राजाओं का चित्र बना होता था, फेस बना होता था कॉइन पे, हटा दिया गया। अंग्रेजों ने अपना एक नया कॉइन बनाया जिसमें बहादुर शाह जफर का चित्र हटा दिया, और उस समय लास्ट मुगल रूलर थे। और लॉर्ड डलहौजी ने अनाउंसमेंट किया कि बहादुर शाह जफर अब रेड फोर्ट में नहीं रहेंगे। आप ये इमेज देख पा रहे हैं, रेड फोर्ट जो लाल किला जिसे आज भी आप जानते हैं, है ना, भारत का कह सकते हैं गर्व है लाल किला, जहां पर प्रधानमंत्री ध्वजा लहराते हैं ना 15 अगस्त को, उसी की बात कर रहा हूं। तो राजा पहले वहीं रहते थे, देश का राजा, हाँ जो भी दिल्ली का राजा होगा वो देश का राजा होगा। तो कहा गया नहीं नहीं नहीं, अब आप यहां नहीं रह सकते हैं। और क्या बेइज्जती की गई उनकी, लॉर्ड कैनिंग ने ही 1856 में एक नया नियम बनाया और अनाउंस किया कि बहादुर शाह के मरने के बाद उसके सक्सेसर्स को इंपीरियल टाइटल नहीं मिलेगी, अर्थात उनके सक्सेसर्स को अब राजा की पदवी नहीं मिलेगी, किंग या बादशाह या सुल्तान ये टाइटल नहीं मिलेगी, अब वो राजा के नाम से नहीं जाने जाएंगे। और इससे ब्रिटिश क्या करना चाहते थे, मुसलमानों को हर्ट करना चाहते थे। इससे सारे मुसलमान यस हर्ट फील किए। और जीनत महल जो कि वाइफ ऑफ बहादुर शाह है, आप देख पा रहे हैं सीन में, ये ये जीनत महल है और ये रहे हमारे एम्परर बहादुर शाह जी। तो जीनत महल को भी बहुत बुरा लगा बहादुर शाह को, है ना, और उन्होंने प्लानिंग करना शुरू कर दिया कि कैसे अंग्रेजों के खिलाफ बगावत करें। आइए और पॉलिटिकल कॉज सुने, आप इनसे मिलिए, परम यस कह सकता हूं परम आदरणीय पेशवा बाजीराव। पेशवा कौन होते हैं? Actually prime minister to the Marathas are called as Peshwa. तो पेशवा जो कि मराठास के लीडर होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं, इनका भी अपमान किया गया। कैसे? नाना साहेब जो कि अडॉप्टेड सन थे, किसके? बाजीराव टू के। बाजीराव टू कौन है? द लास्ट पेशवा, मराठाओं के लास्ट पेशवा थे बाजीराव टू। तो बाजीराव टू को पेंशन दिया जाता था। हाँ, एंग्लो मराठा वॉर के बाद बाजीराव टू को पेंशन मिलता था, ठीक है। पर जब बाजीराव कहां चला गया, पर जब बाजीराव टू मर गए और उनकी खुद की संतान नहीं थी, तो उनके गोद लिए पुत्र, उनके अडॉप्टेड पुत्र थे कौन? उनके अडॉप्टेड पुत्र थे नाना साहेब। तो ब्रिटिशर्स ने नाना साहेब को पेंशन देने से मना कर दिया और नाना साहेब को अपना पुश्तैनी घर जो कि पुणे में है, जहां पर उनका एक तरह से कहे महल है, वहां से छोड़ करके आना पड़ा और कानपुर में रहने लगे। जी हाँ, पेशवा बाजीराव के अडॉप्टेड सन थे नाना साहेब जी। तो इस तरीके से नाना साहेब को भी क्या किया गया, अन्याय झेलना पड़ा ब्रिटिशर्स का। और तो और जब नाना साहेब ने देखा कि ब्रिटिशर्स उनको मदद नहीं कर रहे हैं, तो उन्होंने उसके खिलाफ प्लॉटिंग करना शुरू कर दिया। बहुत सारे राजाओं को उन्होंने क्या किया, फाइनेंस किया, मदद किया, ताकि वो क्या करें, अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध लड़ सके। हाँ, ये एक बहुत ही कह सकते हैं वीर योद्धा थे। Absentee sovereignty of the British. हाँ, Absentee sovereignty of the British मतलब होता है अंग्रेज भारत में रूल तो कर रहे थे, ब्रिटिश गवर्नमेंट रूल कर रही थी, पर वो कंपनी के रूप में रूल कर रही थी। एक्चुअली में ये ब्रिटिश कंपनी के पीछे किसका पावर था? ब्रिटिश क्वीन का पावर था। सच में तो एक तरह से अंग्रेजों ने भारत पे अपना कब्जा भी जमा रखा था, भारत पे रूल भी कर रहे थे, और कहां से रूल कर रहे थे? ब्रिटेन से। भारत को इससे कोई भी फायदा नहीं मिल रहा था। इसका नाम रखा गया है एब्सेंटी। हाँ, नेक्स्ट है सोशियो रिलीजियस कॉजेस, अर्थात धर्म, धार्मिक कारण कि क्यों हम अंग्रेजों के खिलाफ First War of Independence की, क्यों। आइए, उनमें पहला कारण है interference with the social customs. जो हमारा इंडियन कस्टम्स था उस जमाने में, उनमें से एक कस्टम था सती सिस्टम। सती में जो वुमेन्स होती थी वो अपने पति के चिता में जिंदा जल जाती थी। सही कह रहा हूं मैं, सुनने में थोड़ा डरावना लग रहा है पर बात सच है। जो सती हुआ करती थी वह अपने पति के मृत्यु के समय उनकी चिता में जिंदा जल जाती, तो सती मैया बन जाती थी। हालांकि बहुत ही रूह कांपने वाली चीज है कि एक जिंदा स्त्री को जला देना, पर यह परंपरा थी उस जमाने में। और विलियम बेंटिक, हाँ लॉर्ड विलियम बेंटिक ने राजा राम मोहन रॉय के, हाँ, के इन्फ्लुएंस में आकर एक कानून बना करके इसको बैन कर दिया। 1829 में बैन हुआ। अब वैसे तो मैं कहूंगा, आज की नजर से कहूंगा तो बहुत अच्छा हुआ कि सती नाम की परंपरा, जो कि डेंजरस परंपरा थी एक तरह से, हाँ डेंजरस परंपरा थी, उसको बंद कर दिया गया। पर उस समय तो लोगों को बहुत बुरा लगा, बहुत बुरा लगा कि हमारे धर्म के मामले में क्यों आ रहे हैं आप। और तो और विडो मैरिज एक्ट बनाया अंग्रेजों ने। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, हाँ ये एक बहुत महान रिफॉर्मर थे जिनके इन्फ्लुएंस में अंग्रेजों ने यह कानून बनाया जिसमें विडोज को, विधवाओं को सम्मान देने के लिए उनको शादी करने का अधिकार दे दिया गया। और तो और वेस्टर्न एजुकेशन सेंटर्स खोले गए गर्ल्स के लिए। तो इससे इंडियंस थोड़ा नाराज हो गए। ये था सोशल कॉलेज कॉजेस। और क्या कारण है? Fear from the modern innovations. Apprehensions मतलब होता है डर। देखो इंडिया में उस समय टेक्नोलॉजी नहीं थी, नहीं है ना। अंग्रेजों के पास पहले से ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ चुका था। औद्योगिक क्रांति दुनिया में ब्रिटेन के पास सबसे पहले आई थी, अर्थात दुनिया में सबसे पहले और सबसे बड़ी इंडस्ट्रीज कहां खुली थी? ब्रिटेन में। वहीं पे इन्वेंशन सारे हुए थे। तो अंग्रेजों ने रेलवे बनाई, अंग्रेजों ने टेलीग्राफ पोल चालू किए भारत में। तो टेलीग्राफ पोल जब लगाए गए तो लोगों के अंदर एक अफवाह फैला दी गई या फैल गई कि ये जो टेलीग्राफ के खंभे लगाए गए हैं, हाँ जो टेलीफोन के खंभे होते हैं, तार के खंभे, वो लगाए गए लोगों को हैंग करने के लिए। जो भी ब्रिटिश के खिलाफ बोलेगा <laughs> बड़ी अजीब बात है, अफवाह तो जानते हैं कभी कभी फैल जाती है। दूसरा क्या था, रेलवे में जो टिकट लो ले लेगा वो रेलवे के कंपार्टमेंट में, ट्रेन के कंपार्टमेंट में बैठ सकता है। और जो पक्के ऑर्थोडॉक्स इंडियंस थे उनको लगा, जो कट्टर जिसे कहते हैं ना, कट्टर इंडियंस थे, उनको लगा कि ये हमारे धर्म भ्रष्ट करने के लिए बनाया गया ऐसा जानबूझ का रेलवे का, क्योंकि इसमें जो भी टिकट ले लेगा वो चाहे हाई कास्ट का हो लो कास्ट का हो, सबको टिकट जिसको मिल गई ये बैठने का अधिकार है। और हाई कास्ट वाले उस समय लो कास्ट को पसंद नहीं करते थे। उस समय भारत में ऊंच नीच की बड़ी परंपरा चलती थी उस समय, समझ गए। तो इससे इंडियंस को बहुत बुरा महसूस हो रहा था। उन्हें लगा कि ब्रिटिशर्स ने जानबूझकर रेलवे चलाई है ताकि हायर कास्ट और लोअर कास्ट साथ साथ बैठे और उनका धर्म भ्रष्ट हो जाए। देखा, ये इंडियन की सोच थी उस जमाने में। तो इससे उनको बुरा लगा इंडियंस को। और क्या हुआ, अंग्रेज हर वक्त चलाकी चलते थे। मैंने कहा ना, लोमड़ी थे अंग्रेज। वो उन्होंने पॉलिसी चलाई रेशियल डिस्क्रिमिनेशन की, अर्थात धर्म के आधार पर, रेस के आधार पर। वो इंडियंस को कभी पसंद नहीं करते थे। वो कहते थे कि हम लोग व्हाइट्स हैं और हम लोग सुपीरियर हैं। वो अपने आप को हमेशा ऊंचा और महान मानते थे और इंडियंस को सबसे काला, भद्दा, गंदा मानते थे। हमारे ही देश में रहते थे, हमारा ही अन्न जल खाते थे और हमसे ही क्या करते थे, बदतमीजी करते थे इंडियंस के साथ, बहुत मिसबिहेव करते थे। मुसलमानों को तो उन्होंने कह रखा था कि मुसलमान बहुत क्रूअल होते हैं, अनफेथफुल होते हैं, और इवन यूरोपियंस को इल ट्रीट करने का आदत थी। इंडियंस के साथ बड़ा बदतमीजी से बिहेव करते थे। हाँ, Indians and dogs are not allowed, उन्होंने अपनी प्लेसेस पे लिख रखा था, जहां उनके बीच हुआ करते थे, हाँ, जहां पे स्विमिंग एरियाज होते थे उनके, या जहां पे उनके रेस्टोरेंट्स होते थे, या इवन ट्रेन के कंपार्टमेंट्स होते थे, वहां इंडियंस नहीं जा सकते हैं। गए तो लाठियों से मारेंगे, बहुत बेइज्जत करेंगे। हाँ, डिस्क्रिमिनेट करते थे, हमसे हमेशा दूर रहे, हमसे हमेशा वो लोग क्या करते थे, दूर रहते थे, हमें बहुत मिसबिहेव करते थे। सच में नौकरों से भी बुरा हमारे साथ ट्रीटमेंट करते थे अंग्रेज। तो हम क्या छोड़ेंगे उनको क्या, है ना? जब युद्ध की बारी आएगी तो हम भी छोड़ेंगे नहीं उनको। और क्या हुआ, एक्टिविटीज ऑफ मिशनरीज, अब आप स्क्रीन पे देख पाएंगे। अंग्रेजों ने एक और शुरू किया तरीका इंडियंस को कन्वर्ट करने का, और किसको भेजा, मिशनरीज को। तो 1813 एक ऐसा ईयर है जिसके बाद मिशनरीज एक्शन बहुत बढ़ गया। मतलब ब्रिटिशर्स ने इंडियंस को कन्वर्ट कराने के लिए, इंडियंस को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करने के लिए क्या किया, अपने अपने कह सकते हैं क्रिश्चियन धर्म गुरुओं को भेजा। अब आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आदिवासियों को, पुअर्स को उन्होंने धीरे धीरे कन्वर्ट करना शुरू भी कर दिया। तो इस तरीके से इंडियंस को बहुत बुरा लगा कि आप हमारे धर्म के काम में भी टांग अड़ा रहे हैं। और तो और वेस्टर्न एजुकेशन का लोगों के अंदर डर था, खास करके जो इस्लामिक पढ़ाने वाले लोग हैं, हाँ, जो मदरसा में पढ़ते हैं, अर्थात जो मुसलमान धर्मगुरु वाले जो टीचर्स होते हैं और स्कूल्स होते हैं, उनको भी बुरा लगा। और जो वेदांत पढ़ने वाले गुरुज होंगे, अर्थात जहां हिंदू पढ़ाई कराई जाती होगी, धर्म ग्रंथ पढ़ाए जाते होंगे, उनको भी बड़ा बुरा लगा कि ये कौन सा नया एजुकेशन आ गया भाई, इंग्लिश।
ये वेस्टर्न कल्चर और ये क्रिश्चियन एजुकेशन वाला कल्चर हमारे देश में नहीं चलेगा। तो इस तरीके से इंडियंस को बहुत नाराजगी हुई, उनके फॉरेन कल्चर, फॉरेन लिटरेचर क्योंकि पढ़ाया जाने लगा हमारे भारत में, इसका बहुत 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 आ, कह सकते हैं बहुत नाराज थे इंडियंस उस समय, और सही भी था वैसे। आइए, अभी तक हमने पढ़ा दो कॉजेस पढ़ लिए, पॉलिटिकल कॉजेस पढ़ लिया, सोशियो इकोनॉमिक कॉजेस पढ़ लिया, अब हम पढ़ने जा रहे हैं इकोनॉमिक कॉज। आइए, इकोनॉमिक्स मतलब पैसे से संबंधित कॉज। अंग्रेजों ने हमें एक्सप्लॉइट किया, हमारे रिसोर्सेस को, हमारे देश में पाए जाने वाले रिसोर्सेस का अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया। कुछ एग्जांपल देता हूं, जैसे एग्रीकल्चर को। भारत में जो कॉटन उगता था, जो रुई उगती थी, भारत, भारत में जो सिल्क पाया जाता था, उसको यहां से लेकर के अपने देश भेज देते थे, क्योंकि उनके पास इंडस्ट्रीज थी। उन इंडस्ट्रीज में कॉटन से कॉटन टेक्सटाइल, सिल्क से सिल्क गुड्स बना करके वो दुनिया भर में बेचते थे। देखा कितने चालाक थे, हमसे ही रॉ कच्चा कॉटन और रॉ सिल्क ले जाते थे अपनी इंडस्ट्रीज में। और तो और यहां पर जो इंडिगो है, टी है, ये हमारे देश में उगता था और इसको पैक करके अपने देश ले जाते थे और वहां प्रोसेस करके पूरी दुनिया भर में बेच के खूब पैसे कमाते थे। इवन हमें भी बेचते थे, हमारा ही सामान, हमारा ही कच्चा कॉटन लेकर के फिनिश गुड बना करके हमें ही ला करके फाइनल प्रोडक्ट बेच देते थे। इतने दुष्ट थे अंग्रेज, हमसे ही फूड ग्रेन खाते थे। देखा, इंडिया में रेडीमेड ब्रिटिश मेड गुड्स को लाया गया ताकि हमारे देश के इंडस्ट्रीज वाले बर्बाद हो जाए। जो हमारे यहाँ जो इंडियन गुड्स थे, हैंडीक्राफ्ट खास करके हमारे यहाँ बनता था, हाथ की बनी चीजें बनती थी, वो सब बर्बाद हो गई, क्योंकि मशीन मेड गुड्स सस्ते होते थे और बहुत लार्ज क्वांटिटी में बनाए जा सकते थे और वो क्वालिटी में भी अच्छे होते थे, और इंडियंस बर्बाद हो गए। हैंडमेड गुड्स उनसे कंपटीशन ही नहीं कर पाए, क्योंकि हाथ वाले गुड्स जानते हैं, हाथ से बनी साड़ी, हाथ से बना कपड़ा, इमेजिन करिए कितना टाइम लेता है, और मशीन तो जानते हैं कितना तेज काम करती है। तो ब्रिटिशर्स के पास मशीन का ताकत था, उनके पास मॉडर्न मशीनें थी उस जमाने में, रॉ मटेरियल हमारे देश से ले जा रहे थे, वहां गुड्स बनाया और हमारे देश में लाके बेच दिया। हम तो दोनों तरफ से बर्बाद हो गए, सस्ते में सामान भी दे दिया अपना और महंगा सामान हमारे देश में हम ही को बेचा जा रहा है। तो जिस तरह से इंडियन आर्टिशियंस बर्बाद हो गए, इंडियन इंडस्ट्रीज बर्बाद हो गई और देश में बेरोजगारी आ गई। हाँ, लोगों के पास काम ही नहीं है, क्योंकि सारा मशीन मेड गुड्स भारत में आके बन के बिक रहा है। और क्या किया अंग्रेजों ने? ड्रेन ऑफ वेल्थ, हमारे देश से वेल्थ ले जाना। वो पहला टाइम था, ऐसा पहला टाइम था जब हमारे देश में सरप्लस हो रहा था। सरप्लस मतलब होता है हमारा एक्सपोर्ट्स ज्यादा था, हम बेच ज्यादा रहे थे। ये अलग बात है कि हम इंग्लैंड को ही बेच रहे थे और इंपोर्ट कम कर रहे थे, पर उसका जो पैसा है वो भारत को नहीं मिल रहा था, वो तो ब्रिटिश खर्चा कर दे रहे थे। तो transfer of wealth from India to England, Bharat से सारी वेल्थ कहां जा रही है, लूट के पैसा कहां जा रहा है, इंग्लैंड जा रहा है, ठीक है ना। और बदले में हमें कुछ फायदा भी नहीं मिल रहा है, कुछ रिटर्न गुड्स भी नहीं मिल रहे हैं बदले में। अरे गोल्ड दे दो, कुछ दे दो बदले में, नहीं नहीं, कभी ऐसा नहीं हुआ। हमारी जो कहते हैं ना कॉटेज इंडस्ट्री, जिसको हम कहते हैं घर घर की इंडस्ट्री, जिसे कहते हैं हथकरघा, जिसे कहते हैं हैंडीक्राफ्ट, हाथ से बना। तो ब्रिटिशर्स ने इनको बर्बाद कर दिया, इनको खत्म कर दिया। कैसे खत्म किया? क्योंकि इंडिया के जो सिल्क थे, टेक्सटाइल बनाने वाली कंपनियां थी, जो घर में हाथ से बनाने वाले लोग थे, इनको बिजनेस नहीं करने दिया, इनको बर्बाद कर दिया, क्योंकि ब्रिटिश मेड गुड्स सस्ते आते थे। इंडस्ट्रियों से बड़ा कपड़ा जो फाइन फैब्रिक बन के आता था वो बहुत सस्ता होता था, और हाथ से जो खादी के बने कपड़े होते थे बहुत महंगे होते थे, बनने में भी समय लगता है और महंगे भी होते थे। तो इंडियन हैंडीक्राफ्ट बर्बाद हो गए, आर्टिशियंस बर्बाद हो गए, क्योंकि उनको सपोर्ट करने के लिए जो लैंडलॉर्ड्स हुआ करते थे, पहले राजा हुआ करते थे, कोई जमींदार होते थे, चीफ्टेंस होते थे, ये हैंडीक्राफ्ट के काम करने वालों को बहुत पैसा देते थे। जैसे राजा वाजा जो थे ना, अपने आर्टिशियंस को, अपने कारीगर्स को खूब पैसे, धन दौलत देते थे कि जाओ मेरे लिए काम करो, हाँ मेरे लिए नए नए जैकेट्स बनाओ, कपड़े बनाओ, हाँ मुकुट बनाओ। अब राजा ही नहीं रहे, क्योंकि सारा राज्य तो धीरे धीरे करके अंग्रेजों ने कब्जा कर रखा था, और अंग्रेजों को इंडियन गुड्स तो चाहिए नहीं, उनको तो ब्रिटिश मेड गुड्स चाहिए। तो इस तरह से जो आर्टिशियंस थे, कलाकार थे, हाँ कारीगर थे, बर्बाद, पूरी तरह से तबाह हो गए बेचारे। कितने चालाकी से अंग्रेजों ने क्या किया, मैंने कहा ना लोमड़ी है अंग्रेज, मैंने गलत नहीं कहा था। और बताता हूं तुमको, इंडियन पीजेंट्री, पीजेंट्री मतलब होता है फार्मिंग, किसानों को, वर्कर्स को बर्बाद कर दिया। कैसे? इन्होंने पीजेंट्स पे खूब सारा टैक्स लगाया, पीजेंट्स पे बर्डन लगाया। अगर गवर्नमेंट मतलब कंपनी जो उस समय चल रही थी वो ट्रेड के लिए कुछ पैसे कम पड़ते थे या वॉर के लिए पैसे चाहिए होते थे, तो टैक्स बढ़ा करके किसानों पे, जिसको हम कहते हैं लगान लगा करके किसानों से अपना पैसा वसूल लेती थी। मतलब जो भी उन्होंने इंडिया में युद्ध लड़े तो युद्ध में जो पैसे खर्चे होते थे अंग्रेजों के, वो कहां से वसूलती थी? हमारे ही किसानों से। देखा, इंडियन फार्मर्स तो इतना मजबूर हो गया, इतना कर्जदार हो गया, इतना इंडेप्टेड हो गया कि कई बार उन्हें अपनी जमीन छोड़ के भागना पड़ा या जमीनें बेच देनी पड़ी। जो हमारे जमींदार हुआ करते थे, जो राजाओं वाले जमींदार हुआ करते थे, वो बहुत अच्छे होते थे, वो किसानों की मदद भी करते थे, उनके बुरे वक्त में उनको फाइनेंस भी दे देते थे। पर ये जो ब्रिटिश जमींदार आए, जो नए लैंडलॉर्ड्स आए, वो बहुत ही गंदे थे। वो अंग्रेजों के लो, लोग थे और वो कसाई टाइप के लोग थे, बहुत क्रूर टाइप के लोग थे। ये किसी भी इंडियंस पे दया नहीं करते थे, हाई लैंड टैक्स चार्ज करते थे और जो ना देता था तो उसको या तो मार देते थे या खत्म कर देते थे, क्योंकि पुलिस भी उनके साथ थी। नतीजा, सारे किसान या तो कर्ज में डूब डाब गए, मर गए, बर्बाद हो गए, या जमीनें छोड़ के भाग गए। हाँ, टेनेंट्स मतलब किराएदार, they have to run away, क्योंकि बहुत हाई लैंड रेवेन्यू लगा दिया। एक सीन देखिए जरा साहब, इस फोटो को, इमेज को देखिए। अब आप देखेंगे कि किस तरीके से बेरोजगार लोग चारों तरफ घूम रहे हैं, क्योंकि इंडिया में कोई इंडस्ट्री है ही नहीं।
इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट है, जो थोड़ा बड़ा काम था भी वो थोड़ा मिलिट्री में काम था, जुडिशियल पोस्ट था, पर वहां भी ज्यादा लोगों की जरूरत नहीं थी। तो अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा थी क्योंकि ब्रिटिशर्स हाई पोस्ट में इंडियंस को रखते ही नहीं थे। अगर सैनिकों को भी रखा तो लोअर पोस्ट पे रखा, सिर्फ सिपाही की पोस्ट पे रखा। इंडियंस इंडियंस इसीलिए नाराज हो गए कि एक तो हमारी इंडस्ट्रीज खत्म हो गई, हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री, हैंडीक्राफ्ट वर्क, हमारा कॉटेज इंडस्ट्री बर्बाद हो गया, हमारे यहाँ काम ही कुछ नहीं है और लोग भी क्या है, खाली बैठे, बेरोजगार बैठे, खेती भी नहीं चल रही है। ये स्थिति थी, अनएम्प्लॉयमेंट चारों तरफ फैला हुआ था। अब आप देखिए इंडिगो, जो हमारे इंडियन फार्मर्स थे उनको नील, इंडिगो मतलब होता है नील, नील जानते हैं, एक पेड़ होता है इंडिगो का जिससे नील बनाई जाती है, जो कपड़ों को डालने से क्या होता है, कपड़े व्हाइट हो जाते हैं। हाँ, उजाला चार बूंदों वाला सुना है, या रॉबिन ब्लू नाम सुना है? ये दोनों नील की कंपनियां हैं भारत की इस समय करंट, रॉबिन ब्लू और मैंने दूसरा नाम लिया उजाला चार बूंदों वाला, कपड़े में डालो और उजाला आ जाए, वो इंडिगो है। तो इंडिगो फार्मर्स पर बहुत अत्याचार हुआ। अंग्रेज पहले इंडिगो इंडिया से ही ले जाते थे, यहां से ही इंडिगो उगाते थे, फार्मर्स को मजबूर करते थे कि आप इंडिगो उगाइए और इसको ले जाते थे अपनी इंडस्ट्रीज में, ठीक है। और फार्मर्स के साथ बहुत इनह्यूमन, बहुत क्रूअल ट्रीटमेंट करते थे। इंडिगो एक बहुत ही कह सकते हैं सॉइल एग्जॉस्टिव क्रॉप था, किसान उगाना नहीं चाहते थे क्योंकि इंडिगो का कोई पैसा भी नहीं मिलता था। फार्मर्स को मजबूर किया जाता था कि आप इंडिगो उगाओ, हमें लगान के रूप में पैसे नहीं चाहिए, इंडिगो चाहिए, क्योंकि इंडिगो उनकी इंडस्ट्रीज के लिए रॉ मटेरियल था। देखिए कितने चालाक हैं फार्मर्स, अंग्रेज। और क्या हुआ, हमारे देश में एक नया उन्होंने एक कानून बनाया, नाम रखा इनाम कमीशन। क्या था इस इनाम कमीशन में? 1852 में कमीशन आया जिसमें 20,000 लैंडलॉर्ड्स की संपत्तियों को जब्त कर लिया गया। बाप रे, अंग्रेजों ने कानून बनाया, कहा कि अगर आपके पास, आप लैंडलॉर्ड हैं, अगर आपके पास इस संपत्ति का कोई प्रूफ है कि यह प्रॉपर्टी, ये लैंड, ये एरिया आपका है, तो सबूत दिखाइए, नहीं तो ये सारी जमीन मेरी हो जाती। अब बताइए कितनी चालाकी से, जैसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में कहा कि या तो अपनी संतान होगी तुम्हारी और नहीं तो तुम्हारा राज्य मेरा हो जाएगा। देखा कैसे कैसे नियम बना रहे हैं, वैसे ये भी नियम है। क्या बोला लैंडलॉर्ड्स को कि लैंडलॉर्ड्स तुम हमें एक सबूत दो, टाइटल एविडेंस दो। टाइटल एविडेंस मतलब होता है जमीन का कागज दिखाओ, दिखाओ कहां प्रूफ है तुम्हारे पास लिखित में कोई कागज। पहले जमाने में राजा वाजा तो जानते हो ऐसे ही दान कर देते थे, ठीक है ये 10 गांव तुम्हारे, ये 5 बीघा जमीन तुम्हारी, ऐसे ही होता था ना, लोगों को जमीन मिल गई, मिल गई, कोई लिखित में तो नहीं होती थी। तो उस समय लैंडलॉर्ड के पास कागज ही नहीं थे।
कहां प्रूव होता? उस जमाने में रिटर्न का वक्त थोड़ा नहीं होता था, ओरल बहुत सारी चीजें चल जाती थी, जुबानी बस वैल्यू होती थी, कह दिया तो कह दिया लोगों ने। अब बीस हजार एस्टेट्स, बीस हजार ऐसे बड़ी बड़ी संपत्तियों को लैंडलॉर्ड्स को छीन लिया गया। इसीलिए छीन लिया गया क्योंकि उनके पास उसके पेपर नहीं थे। यह था इनाम कमीशन। तो क्या ये लोग खुश होंगे? क्या ये छोड़ेंगे अंग्रेजों को? एकदम नहीं। यही लोग सब अंग्रेजों के खिलाफ First War of Independence में एकजुट हो जाएंगे, ये सब लोग। आइए कुछ और कारण जानते हैं जिसका नाम है मिलिट्री कॉज। हाँ, मिलिट्री में भी इंडियंस के साथ हमेशा अन्याय हो रहा था। जरा पहला अन्याय सुनिए, ill treatment of Indian soldiers. जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसमें जो सिपाही काम करते थे, जिसको सिपाहीज बोलते थे, उनके साथ बहुत मिसबिहेवियर होता था। वो अपने ब्रिटिश सैनिकों के बराबर थे। ऐसा नहीं है कि ब्रिटिश सैनिक बहुत होशियार होता थे, ना ना ना, वो इंडियंस के बराबर ही थे, सिपाही तो वो भी थे, बट इंडियन सिपाही को कम पैसा मिलता था, कम अच्छा खाना मिलता था और खराब घर मिलता था। They were poorly paid, ill fed. देखा, खाना भी ठीक से नहीं मिल रहा है सिपाहियों का हमारे इंडियंस को, और घर भी अच्छा नहीं है। कर रहे हैं ना अन्याय हमारे साथ। मैंने कहा था लोमड़ी हैं वो लोग, सिर्फ अपने लोगों के साथ यस अच्छा करते थे। और क्या किया इन्होंने, एक कानून बनाया। देखिए इसमें देख पाएंगे आप कि सैनिकों को मजबूर किया गया कि समुद्र को लांघो। क्या था इस कानून का नाम? जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट 1856। इस कानून को बनाया गया। इसमें कहा गया कि इंडियन सोल्जर्स को अगर सर्विस के लिए, ड्यूटी के लिए, युद्ध लड़ने के लिए कहीं देश के बाहर समुद्र के पार भेजना पड़ेगा तो उन्हें जाना पड़ेगा। अब समुद्र के पार जलदेव को लांघना पहले ये टैबू माना जाता था। हाँ, टैबू मतलब होता है अपशगुन। पहले ब्राह्मण अपशगुन मानते थे सी को क्रॉस करना, अपशगुन समझते हैं ना, हाँ, बुरा मानते थे, ना ना ना, जल देव है, हम जल को नहीं लांघेंगे। पर अंग्रेजों ने कानून बनाया और इंडियंस को मजबूर किया कि तुम्हें अब जाना पड़ेगा विदेशी में सर्विस, विदेश में अगर जाना पड़ेगा युद्ध लड़ने। देखा तो इंडियन सिपाहियों ने भी यस चुन चुन के बदला लेंगे। जितना जख्म दोगे, जितने घाव दोगे अंग्रेजों, उतने तुम्हें टुकड़े करेंगे। यस, इंडियन सिपाही खून से उबल रहे थे, अंदर ही अंदर उबल रहे थे। आइए देखिए और क्या कारण है इनके उबलने का। एक कारण यह भी है, larger proportion of Indian in the British army. हाँ, हमारी सेना में जो ब्रिटिश सेना थी उस समय, उसमें one is to four thousand था, मतलब चार हजार सैनिकों में एक अंग्रेज सैनिक हुआ करता था। सोचिए किसकी ताकत ज्यादा होगी, हम इंडियंस की। तो डलहौजी नाम के जो जो गवर्नर थे, उन्होंने इवन सजेस्ट भी किया था कि ब्रिटिश संख्या जल्दी से बढ़ाओ, ठीक है ना, और आर्म्स ज्यादातर जो सोफिस्टिकेटेड आर्म्स थे, हथियार थे, वो इंडियंस को नहीं दिए जाते थे ना, अंग्रेज नहीं देते थे। और तो और little prospect of promotion, Indians का देखिए पोस्ट कितना नीचे है, सिर्फ सिपाही टाइप का पोस्ट या मैक्सिमम सूबेदार का पोस्ट। इसका मतलब जितनी ऊंची पोस्ट हुआ करती थी सब अंग्रेजों ने अपने पास रखी थी। All higher ranks were reserved for the British. Indian सिपाहियों को काम तो लेंगे उनसे, भारत जीतने में मदद यही बेचारे कर रहे हैं, है ना, पर इनका सम्मान नहीं करेंगे, इनको प्रॉपर पैसे नहीं देंगे, इनको प्रॉपर घर नहीं देंगे, है ना, क्या फायदा होगा जब इज्जत नहीं मिलेगी तो। तो मैंने कहा बगावत करेंगे, हम तो बगावत करेंगे। और तो और अभी तक हम समझ रहे थे कि अंग्रेजों को हराना असंभव है, हमने मान रखा था कि ब्रिटिशर्स आर इनविंसिबल, पर जब फर्स्ट अफगान वॉर हुआ, जब पंजाब वॉर हुआ, जब क्रिमिया में वॉर हुआ, वहां संथाल लोगों ने, जो हमारे आदिवासी, हमारे भारत के आदिवासी है, गर्व से कहो हमारे भारत में ऐसे आदिवासी हैं, हमारे भाई बंधु, हाँ ये ट्राइबल मैन है जो सिर्फ तीर धनुष से लेके रहते हैं, ये संथाल ट्राइबल्स हमारे भारत के ये आदिवासी हैं, ये बंधु, ये ट्राइब मैन जो बिहार और बंगाल में रहते हैं, इनको भी अंग्रेज हरा नहीं पाए। सच कह रहा हूं, इनको अंग्रेज कभी हरा नहीं पाए पूरी तरीके से, क्योंकि इन्होंने गोरिल्ला युद्ध करके अंग्रेजों की सेनाओं को हरा रखा था। जंगल में घुसने का अंग्रेजों के पास किसी के पास हिम्मत नहीं था। All greatness of Santhal tribe man. तो हमने ये सीख लिया कि अंग्रेजों को इसका मतलब है हराया जा सकता है, क्योंकि पहली हमारी गलतफहमी थी, हमारे अंदर एक मिथ भरा हुआ था कि अंग्रेजों को हराया नहीं जा सकता है। तो ये मिथ हमारा टूट गया। मिथ मतलब होता है एक गलत सूचना, एक गलत इंफॉर्मेशन हमारे दिमाग में बैठी हुई थी। ये सीन देखिए कैसे वो हार रहे हैं। आइए अब एक और, और सबसे इंपॉर्टेंट रीजन आने वाला है जिसको आपको जानना जरूरी है, और वो रीजन है इमीडिएट कॉज। क्या हुआ कि 1857 में, सॉरी 1857 में आते आते ये भयंकर युद्ध ले लिया, First War of Independence हो गया। तो उसका सबसे बड़ा कारण था ये बंदूक। हाँ, ये बंदूक एनफील्ड राइफल के नाम से जानी जाती है, और इस एनफील्ड राइफल में जो गन्स थी, जो बुलेट्स होती हैं, उसको कार्ट्रिज कहते हैं। बुलेट का एक बॉक्स टाइप का होता है, उसे कहते हैं कार्ट्रिज। उसको ऐसे मुंह से टीयर करना पड़ता है और फिर गन के अंदर फिट करना पड़ता है और फिर गोलियां चलानी होती है, समझ गए? तो उस कार्ट्रिज को जो बंदूक में फिट करते हैं, वो कार्ट्रिज किससे लगी हुई थी? उसके ऊपर fats of cow and pig लगा था, अर्थात उसको ग्रीस ऑफ मतलब fat of cow and pig से लगाया गया था। तो इससे इंडियंस को मुंह में लगाना था। इंडियंस काउ की रिस्पेक्ट करते हैं, स्पेशली हिंदूज, और पिग को मुस्लिम्स, मुस्लिम्स एज अ टैबू मानते हैं, अपशगुन मानते हैं। नतीजा क्या हुआ?
हाँ, नतीजा ये हुआ कि उन्होंने दोनों ने यूज करने से मना कर दिया। बोला इस कार्ट्रिज को हम यूज नहीं करेंगे, क्योंकि इस कार्ट्रिज को मैंने कहा मुंह से टीयर करके बंदूक में फिट करना होता था, तब गोलियां चलानी होती थी। पहले जमाने की बंदूकें बहुत बड़ी हुआ करती थी ना, तो उन्होंने चलाने से मना कर दिया और अंग्रेजों ने युद्ध करना शुरू कर दिया कि नहीं ये तो चलानी पड़ेगी। और यहीं से शुरू होने वाला है बगावत। आइए शुरुआत करते हैं बगावत, बगावत ऑफ 1857। आओ, मंगल पांडे जी पहला इंडियन सिपाही जिसने अपने ऑफिसर को बैरकपुर नाम के एक छोटे से, हाँ, एक छोटा सा एक मिलिट्री स्टेशन है जहां पर सैनिक रहते हैं, बैरकपुर, हाँ ये वेस्ट बंगाल में है, वहां पर इन्फेंट्री में ये काम करते थे मंगल पांडे जी, ब्रिटिश सैनिक थे, सिपाही थे हमारे देश में। और इन्होंने जब अपने ऑफिसर को मना कर दिया तो उन्होंने इनको पर पनिशमेंट की, जिसपे उन्होंने अपने ऑफिसर्स पे अटैक कर दिया। मंगल पांडे ने अटैक कर दिया, उनको पकड़ करके एग्जीक्यूट कर दिया गया। हाँ, उसी बैरकपुर में एग्जीक्यूट कर दिया। सारे सैनिकों में विद्रोह आ गया, उन्होंने बगावत कर दी सारे सैनिकों ने और अपने ही कमांडरों को, वहां पे ब्रिटिश कमांडरों को खत्म कर दिया। वहां से आग फैली और पहुंची मेरठ। मेरठ सेंटर बन जाएगा। मेरठ दिल्ली के बहुत नजदीक एक छोटा सा शहर है, हाँ यूपी का एक शहर है। यहां पर 75 सो, सॉरी, 85 सोल्जर्स ने जब विरोध करना शुरू किया तो यहां पे भी सिपाहियों को अरेस्ट किया गया और सारे सिपाही जब एकजुट हो गए पूरे मेरठ कैंट को, हाँ जहां पे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट होता है उसको पूरा कब्जा कर लिया, अपने ऑफिसर्स को उन्होंने भून डाला, सारे ऑफिसर्स ब्रिटिश ऑफिसर्स को खत्म कर दिया और अपने सारे सिपाहियों को, बंधुओं को आजाद कर दिया। सब आजाद हो गए और कहां जा रहे हैं आजाद होकर के? ये सब पहुंचेंगे दिल्ली, क्योंकि दिल्ली में बैठे हुए हैं हमारे देश के राजा। और इन्होंने दिल्ली पहुंचकर इन दिल्ली में, यस मेरठ से दिल्ली आए सैनिकों का बहादुर शाह जफर ने भी स्वागत किया और इन लोगों ने राजा को एम्परर ऑफ इंडिया डिक्लेयर कर दिया। इन सिपाहियों ने, मेरठ से आए सिपाहियों ने डिक्लेयर कर दिया कि अब हमारे देश का शासक, हमारे देश का राजा कोई और नहीं, बहादुर शाह जफर जी हैं। बहादुर शाह जफर ज्यादा समय तक, वैसे मैंने कहा बहुत एजेड राजा थे, बहुत ज्यादा समय तक राजा राज्य नहीं कर पाए। उन्होंने संघर्ष जरूर किया, ब्रिटिश सेना को बहुत तगड़ी तरीके से रोका, पर ब्रिटिश के पास सपोर्ट था ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से। वहां से उनके पास वेपन्स, हथियार, प्लानिंग और उनके पास बहुत सारा मैन पावर था। इवन बहुत सारे इंडियन राजाओं ने भी उनका सपोर्ट किया, ब्रिटिशर्स का सपोर्ट किया। सच कह रहा हूं, बहुत सारे इंडियन किंग्स ने भी सपोर्ट किया। नतीजा, हमारी जो सेना थी वो हारने लगी।
जो बहादुर शाह जफर जी है वो हार लिए गए और इनको पकड़ लिया गया, दिल्ली पर वापस कब्जा हो गया और बहादुर शाह जफर को यंगून भेज दिया गया। हाँ, बर्मा में है यंगून, है ना, और जिसको जहां पे उनकी डेथ हुई 1862 में। यहां से मुगल डायनेस्टी खत्म, लास्ट एम्परर मुगल डायनेस्टी के बहादुर शाह जफर खत्म। आते हैं लखनऊ का सीन देखते हैं। लखनऊ में क्या हुआ? लखनऊ में भी ब्रिटिशर्स ने लखनऊ के नवाब का अपमान किया था, अवध के नवाब का अपमान किया था। तो बेगम हजरत महल ने रिवोल्ट को लीड किया। वहां पे उन्होंने क्या किया, अंग्रेजों के लिए बहुत लोहा लिया अंग्रेजों से, और पर बाद में क्योंकि अंग्रेजी सेना बहुत ताकतवर थी, उन्होंने लखनऊ को वापस अपने कब्जे में ले लिया जब बेगम हजरत महल को नेपाल जाना पड़ा जान बचाने के लिए। उसी तरह से कानपुर के लीडर थे नाना साहेब जी, पेशवा बाजीराव के अडॉप्टेड सन नाना साहेब। नाना साहेब ने मदद की थी हर तरीके से, मैन पावर से, रिसोर्सेज से मदद की थी फ्रीडम फाइटर्स को, जो ये देशभक्ति की लड़ाई लड़ रहे थे उनको हर तरह से सपोर्ट करते थे। पर नाना साहेब भी कानपुर से नेपाल चले गए अपनी, जहां पे उनके बाद उनको ज्यादा पता नहीं चल पाया उनके बारे में। इधर सेंट्रल इंडिया में क्या हुआ देखिए, रानी लक्ष्मीबाई तो खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, चमक उठी सन सत्तावन की वह तलवार पुरानी थी। याद आया? तो रानी झांसी इसलिए फेमस है क्योंकि वह एक लेडी होकर के अंग्रेजों से लोहा लड़ती हैं, और एक समय आता है जब अंग्रेजों को भी वो हरा चुकी होती हैं, बट उनके ही यस अंग्रेजों द्वारा उनके सिपाहियों को खरीद लिया जाता है और उनका वो किले का दरवाजा खोल देते हैं। रानी रानी की गद्दारी, रानी के जो सैनिक होते हैं उनके साथ जो गद्दारी कर देते हैं, उससे वो निकल करके ग्वालियर चले जाती हैं। ग्वालियर में उनका अंग्रेजों से भयंकर युद्ध होता है और 1858 में वह अपने आप को और अपने गोद लिए पुत्र को समाप्त कर देती हैं, और मरते दम तक, आखिरी दम तक वो अंग्रेजों के हाथ जिंदा नहीं आती हैं। हाँ, रानी झांसी अपने आप को समाप्त कर लेती हैं। तांतिया तोपे जो कि रानी झांसी के साथ लड़ते हैं कालपी में जाकर के, हाँ कालपी एक प्लेस का नाम है, और बहुत बहुत कह सकते हैं शूरवीर कमांडर थे, हाँ कमांडर ऑफ पेशवा बाजीराव। और तांतिया तोपे को भी पकड़ लिया जाता है 1859 में और फाइनली इनको भी हैंग कर दिया जाता है, इनको भी फांसी लगा दी जाती है। और कुछ प्लेसेस है जहां जहां बगावत हुआ। बरेली में खान बहादुर जी ने अंग्रेजों से जो लोहा लिया, हाँ खान बहादुर जी ने। बिहार में कुंवर सिंह ने, फैजाबाद में अहमदुल्ला ने। तो अलग अलग जगहों पे, ऐसा नहीं है कि किसी एक जगह पे ये रिवोल्ट हुआ, भारत के अनेक राज्यों में, हिस्सों में अंग्रेजों को हम लोगों ने लोहे के चने चबवा दिए। आइए जाने क्या हुआ, रिवोल्ट का एंड क्या हुआ, नतीजा क्या निकला, आपको क्या मालूम है? चलिए आइए देखते हैं। पहला एंड ये हुआ कि अब अंग्रेजों को समझ में आ गया कि इंडियंस को दमन करने, रोकने के लिए ये जो कंपनी है अकेले काफी नहीं है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या कर दिया जाएगा? बंद। अब कौन चलाएगा हमारे देश को? ब्रिटिश क्राउन। हाँ, एंड ऑफ कंपनी रूल। मैंने अभी तक बताया था अभी हमारे देश को कौन रूल कर रहा था? ईस्ट इंडिया कंपनी। तो 1858 में कानून बनाया उन्होंने, अंग्रेजों ने, और कानून बना करके कंपनी का रूल एंड कर दिया। अब पावर किसके पास है? अब ब्रिटिश क्राउन के पास है। अर्थात देश को रूल कौन करेगी? अंग्रेज रानी रूल करेगी, ब्रिटिश क्राउन रूल करेगा। और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और 15 मेंबर इंडियन काउंसिल ये ब्रिटिश पार्लियामेंट को जवाब देगी। अब देश को चलाएगा कौन? सेक्रेटरी। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट नाम का एक पद होगा जो देश को चलाएगा, जिसके साथ 15 मेंबर्स होंगे। देश का पहला वॉइसरॉय लॉर्ड कैनिंग ही होंगे। हाँ, इससे पहले लॉर्ड कैनिंग ही, लॉर्ड कैनिंग ही क्या थे 1857 में? हाँ, पहले गवर्नर थे और वही पहले वॉइसरॉय बन जाएंगे। हाँ, गवर्नर पद हटा के क्या नाम दे दिया गया? बस पद चेंज कर दिया, नाम चेंज कर दिया है, व्यक्ति चेंज नहीं किया है, लॉर्ड कैनिंग ही है। और क्या किया? भारत में तय किया गया कि भारत में सिविल सर्विसेज शुरू होंगी। सिविल सर्विसेज मतलब कि भारत में हाँ आईसीएस के एग्जाम होंगे। और क्या हुआ देखिए, क्वीन विक्टोरिया को आप देख सकते हैं इमेज पे। क्वीन विक्टोरिया अंग्रेजों की रानी, यही है ब्रिटिश क्राउन। तो क्या कहा गया? गवर्नमेंट अब नॉन इंटरवेंशन करेगी, अब किसी भी धर्म के मामले में टांग नहीं अड़ाएगी और सारे लोगों को एक जैसा ट्रीट करेगी, भारत के सभी लोगों के साथ सम्मान से बिहेव करेगी। याद रखिएगा, एकदम फॉक्स हैं। क्या है? फॉक्स हैं, मतलब <laughs> जो कहते हैं ठीक उल्टा करते हैं। जो कहा इन्होंने सब उल्टा किया। कहा इंटरवेंशन नहीं करेंगे धर्म के मामले में, सारे इंडियंस को इक्वली ट्रीट करेंगे, हुआ उल्टा। डिवाइड एंड रूल शुरू कर दिया इसके बाद, मतलब इंडियंस को लड़ाओ, हिंदू मुस्लिम एक हो रहे थे उस समय First War of Independence तक, बोला इन दोनों को लड़ा डालो आपस में, ये लोग आपस में ही लड़ते रहेंगे, आजादी की मांग तो कभी कर ही नहीं पाएंगे। और यही किया उन्होंने चला के। कहा इंडियंस को ट्रीट इक्वली करेंगे, कभी नहीं किया। कभी किसको फेवर करते, कभी किसको फेवर करते, जिनसे इनका काम होता बस उसको फेवर करते, बस, कभी इक्वल ट्रीट नहीं किया। तो क्वीन विक्टोरिया का प्रोक्लेमेशन तो सब उल्टा ही था। और क्या हुआ, हमारे देश में एक बहुत बड़ा चेंज आया। पेशवाशिप खत्म, क्योंकि नाना साहेब लास्ट थे, वो चले गए। मुगल किंगडम खत्म, मुगल साम्राज्य खत्म, मुगल शिप खत्म हो गई, हाँ, क्योंकि लास्ट मुगल एम्परर थे बहादुर शाह जफर। और क्या हुआ, जो राजाओं वाले राज्य थे जितने भी, जो जैसे एग्जांपल दिया मैंने नागपुर, झांसी, सतारा, ऐसे बहुत सारे राजाओं वाले राज्य थे जिन्हें प्रिंसली स्टेट्स कहते हैं, इनको कहा गया कि डॉक्ट्रिन ऑफ एनेक्सेशन और डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स अब हम नहीं करेंगे। वो जो लॉर्ड डलहौजी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बनाया था, अब उसे हम बंद करते हैं, अबेंडन करते हैं। और कहा गया जो इंडियन प्रिंस, जो भारत का राजा अंग्रेजों के प्रति वफादार है, और हमारी मदद कर रहा है, हम उनको रिवॉर्ड देंगे, हम उनको इनाम देंगे। अब उनको हम अलाउ करते हैं इंडियन किंग्स को कि वो अपना संतान, चाहे वो अपना हो चाहे गोद लिया हो, सबको राजा बना सकते हैं। देखा कितने चालाक थे, लोमड़ी थे, मैंने कहा था अंग्रेज। क्वीन विक्टोरिया को एम्प्रेस ऑफ इंडिया घोषित कर दिया गया, भारत की साम्राज्ञी। क्या? भारत की साम्राज्ञी, राजा होता तो सम्राट बोलते ना, तो साम्राज्ञी बना दिया गया क्वीन विक्टोरिया को। और इंडियन राजाओं को कहा गया कि आप जूनियर पार्टनर बनकर के, क्राउन का पार्टनर बनके, इनके चेले चपाटी बनके, इनके अंडर में काम करिए आप लोग। और ऐसा हुआ भी, इंडियन किंग सच में उन्हीं के अंडर में चले गए। आइए policy and divide and rule अंग्रेजों ने शुरू किया, फूट डालो और मजे करो, लड़ाओ इन दोनों को आपस में। देखा, तो उन्होंने इंडियंस को कभी-कभी परेशान करने के लिए क्लेवरली क्या किया, कभी ब्रिटिश ने मुसलमानों को मदद करना शुरू कर दिया, हिंदुओं को हिंदुओं को अलग कर दिया, और कभी इसका उल्टा किया। इन्होंने दोनों के बीच नफरत पैदा कर दी, इल ट्रीटमेंट और हेट्रेड पैदा कर दी, जो कभी खत्म ना हो पाई, कभी नहीं खत्म हो पाई। रेशियल एंटागोनिज्म, अर्थात अंग्रेजों ने हमेशा अपने आप को रेशियली सुपीरियर माना। उन्होंने माना कि ब्रिटिशर्स रेशियली सुप्रीम है, वो इंडियंस के साथ कभी भी घुल मिल नहीं पाए, कभी नहीं घुल मिल पाए। वो अपना आप को हमेशा हमसे ऊंचा मानते थे। वो रेलवे कंपार्टमेंट्स हो, होटल हो, पार्क्स हो, क्लब्स हो, सब में एक प्लेस बना देते थे, कहते थे यूरोपियंस ओनली, अर्थात ऐसी प्लेस जहां पे इंडियंस आ नहीं सकते हैं। बताओ, हमारे ही देश में रह रहे हैं, हमारी भूमि में रह रहे हैं, हमारी फॉरेन पॉलिसी तो हम नहीं तय कर पाएंगे, हम डिसाइड नहीं कर पाएंगे कौन से राजा के साथ दोस्ती करें, किस राजा के साथ क्या करें, बिजनेस करें, ना ना ना, कौन डिसाइड करेगा? ब्रिटिशर्स। इवन फॉरेन कंट्रीज आसपास जो नेपाल है, बर्मा है, इन सब से भी क्या किया जा रहा था, हमको दूर किया गया था, ठीक है ना। हम लोग को इनसे भी लड़ाई लड़नी पड़ी थी। सच में ये सब हमारे पड़ोसी देश थे, दोस्त मुल्क थे, पर फिर भी हमको इनसे लड़ाई लड़नी पड़ी। और क्या करना पड़ा, अंग्रेजों ने इंडियंस को अनवर्दी कहा गया। अंग्रेजों ने तय कर दिया कि इंडियंस अब भरोसे के लायक नहीं है, क्योंकि उनको यह समझ में आ गया कि इंडियंस को बहुत समय तक दबाया या कंट्रोल नहीं किया जा सकता है। और क्या होने लगा, अंग्रेजों ने अपना पॉलिसी चेंज कर दिया, पॉलिसी लगाया non interference in religious affairs. हम अब भारत के धर्म के मामलों में, जैसे सती सिस्टम उन्होंने बंद करा दिया था, विडो रीमैरिज शुरू कर दिया था 1856 में, कहा अब हम अब हम क्या करेंगे, इंडियन के किसी भी धर्म के मामले में टांग नहीं अड़ाएंगे, जाओ तुम लोग की जो मर्जी करना है करो। और आर्मी में बहुत बड़ा चेंज लाया, बहुत चेंज लाया अपनी आर्मी में, कह सकते हैं पूरी आर्मी को ही रीऑर्गेनाइज कर दिया, क्योंकि आर्मी से ही शुरू हुआ था बगावत, याद रखिएगा। और यूरोपियंस का संख्या इंक्रीज कर दिया गया, अब यूरोपियन की संख्या कर दी गई वन इज टू टू बंगाल में और टू इज टू फाइव, देखा मतलब अब यूरोपियंस की मात्रा बहुत बढ़ा दी, एक तरह से कह सकते हैं लगभग सेम रेशियो कर दिया, मतलब जितने ब्रिटिशर्स उतने इंडियंस। सोचिए, अब उनको समझ में आ गया। और क्या करने लगे, Europeans were kept in a geographically and militarical position. मतलब जो की पोजीशंस होती हैं, जैसे कहते हैं ना कि सेना के हिसाब से जो इंपॉर्टेंट पद होते हैं, वो सब यूरोपियंस के लिए अर्थात अंग्रेजों के लिए रिजर्व थे। इंडियंस को पोस्ट नहीं देंगे। और इंडियंस को कहा गया कि आपको कोई भी सोफिस्टिकेटेड वेपन्स या अम्यूनिशंस आपके अंडर में नहीं रहेंगे। किसी भी इंडियन के अंडर में कोई वो जो कहते हैं ना बहुत खतरनाक या घातक हथियार, घातक बंदूकें इंडियंस के हाथ में नहीं रहेंगी, वो सब ब्रिटिशर्स के पास रहेंगी। ठीक है ना। डिस्क्रिमिनेशन किया जाने लगा कास्ट के बेसिस पे, रीजन के बेसिस पे, और आर्मी में भी क्या होने लगा, भेदभाव होने लगा। कहा था ना, जो बोलेगी उल्टा करेंगी, और भेदभाव शुरू कर दिया आर्मी में भी, है ना। जैसे मुसलमानों की एक अलग आर्मी बनाई, सिखों की अलग रेजिमेंट बनाई, सच कह रहा हूं, अलग अलग रेजिमेंट जानबूझकर बनाई ताकि वो लोग लड़ते रहे। इंडियन पेपर्स को, न्यूज़पेपर्स को क्या कर दिया गया, प्रिवेंट किया गया from reaching the soldiers. Soldiers को किसी भी तरीके की कोई भी देश की जानकारी न मिल सके, ताकि उनको पता ना चले कि देश में क्या चल रहा है। समझ गए, इतने चालाक थे अंग्रेज। और क्या किया इन्होंने, देश का इकोनॉमिक एक्सप्लॉइटेशन बरकरार रखा। इंडिया को एक ऐसी कॉलोनी बनाया जो उनके लिए रॉ मटेरियल सप्लायर बने और उनके लिए मार्केट बन जाए। तो हर तरह से भारत को क्या कर दिया अंग्रेजों ने, बर्बाद कर दिया। इंडियंस में जो सेक्रेटरी ऑफ सर्विस और जो मेंबर काउंसिल्स थे, इन सब के लिए खूब सारा पैसा लगता था, पर वो सारा पैसा कहां से आता था, भारत से। तो अंग्रेजों के जो जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं, हायर पोजीशंस के लोग हैं, इन सब की ऊंची ऊंची सैलरी इंडिया के रिसोर्सेज से जा रही थी। मतलब देश को अंदर ही अंदर खोखला किए जा रहे थे। और जो हमारे फार्मर्स थे वो दिन ब दिन और गरीब, पीजेंट्स मतलब फार्मर्स होता है, वो गरीब से गरीबतर होते जा रहे थे। कई बार उन्होंने रिवोल्ट भी किया पर उनको कुचल दिया गया, उनको दफना दिया गया, मार दिया गया। इंडियन आर्टिशन इंडस्ट्रीज थी, अर्थात हैंडीक्राफ्ट, स्पिनिंग, वीविंग, सबको सबको अंग्रेजों ने चलने ही नहीं दिया, क्योंकि मशीन मेड गुड्स सस्ते होते थे और बहुत अच्छी क्वालिटी के होते थे। नतीजा, इंडियन हैंडीक्राफ्ट चला ही नहीं। जैसे आजकल चाइनीज मेड दुनिया में खूब सारे आ गए हैं और उनके चक्कर में इंडियन जो कंपनियां हैं उनके सामने मुकाबला नहीं कर पा रही हैं, क्योंकि उनके गुड्स सस्ते हैं इंडियन कंपनी के मुकाबले। हाँ, यह अलग बात है कि हमारी कंपनी के आगे उनकी क्वालिटी खराब है, थोड़ी क्वालिटी अच्छी नहीं है उनकी।
और इंडियंस को क्या मजबूर किया गया? इंडियंस को मजबूर किया गया कि वो बहुत ज्यादा टैक्स भरें। इंडिया में अंग्रेजों ने सिर्फ रेलवे, ध्यान से सुनिएगा, सिर्फ railway, coal mines, plantation, jute mills और शिपिंग, सिर्फ इसमें ही पैसा लगाया, क्योंकि इससे उनकी इंडस्ट्री को फायदा हो रहा था। वहां जो ब्रिटिश में इंडस्ट्रीज है उनको फायदा, बस इसीलिए, वरना वो इसमें भी पैसा नहीं लगाते। उन्होंने कभी कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे भारत का लाभ होने वाला है, वो अपने लाभ के लिए ये सब काम कर रहे थे यहां पर। राइज ऑफ नेशनलिज्म, अब देश में एक नई ज्वाला, एक नई रोशनी, एक नया क्रांति पैदा होगा, क्योंकि हमारे देश के इतने वीर सपूत मारे गए हैं, इतने महान महान देश के सपूत, रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहेब, मंगल पांडे, इन्होंने आने वाली जनरेशंस के अंदर एक नया जोश, एक नया खून, एक नई ताकत भर दी थी कि अब हम अंग्रेजों से दबने वाले नहीं हैं। समझ गया ना, अब झुकेगा नहीं। ये स्पिरिट डाल दी नेशनलिज्म की, देश प्रेम की स्पिरिट जग गई इस वॉर के बाद। हाँ, ये वॉर एक तरह से कहें आगे आने वाला जो कह सकते हैं गांधी जी के साथ जो मूवमेंट होने वाला था, उसके लिए एक नई, कहते हैं ना, एक नई ताकत देके गया था, ऊर्जा देके गया था। और इंडियंस में एक गड़बड़ कर दिया, बस अंग्रेजों की चालाकी एक काम आ गई, और वो चालाकी ये थी, क्या करो, gulf between Hindu and Muslim, Hindu और मुसलमानों को एक दूसरे से लड़ाओ, और ये उनका काम कर गया। British policy of divide rule से दो अलग कम्युनिटीज बटने चले गई, दूर जाते चले गई। उन्होंने डेलिबरेट अटेम्प्ट किया कि दोनों लड़ते रहे, कभी साथ आ ही ना पाए, और इसका इफेक्ट भी हुआ, इसका इफेक्ट भी हुआ। चलिए, क्या बुरा इफेक्ट आया First War of Independence का? कुछ बुरा था क्या? अच्छा, ये तो मैंने बहुत बता दिया आपको, है ना, आपको बता दिया कि क्या इंपैक्ट पड़ा, क्या इफेक्ट्स पड़ा, आपने देख लिया। कुछ बुराइयां हैं, हाँ कुछ बुराइयां हैं। इस मूवमेंट में सबसे बड़ी बुराई थी कि इस मूवमेंट का कोई प्लान नहीं था। ये अपराइजिंग अलग अलग हिस्सों में हो रही थी, कोई कानपुर में लड़ रहा है, कोई लखनऊ में लड़ रहा है, कोई दिल्ली में, कोई प्लानिंग नहीं है कि आओ हम लोग एक साथ मिलकर के अगले अटैक पड़ेगा। ना ना ना, कोई कहीं भी कुछ भी कर रहा है, कोई एक कॉमन लीडर नहीं था इनका, याद रखिएगा। There was a no common goal, बस एक ही गोल था, बस अंग्रेजों को मारना है, और कोई गोल नहीं था, समझ गए। और ईस्ट इंडिया कंपनी में जो आदमी काम कर रहे थे वो खास करके जैसे लॉरेंस, निकोलसन, जनरल हैवलॉक, ये सब आर्मी के कमांडर है, ये बहुत ही एक्सपीरियंस्ड कमांडर हैं, इन्होंने बहुत सारे टफेस्ट बैटल जीते भी हैं, तो इसीलिए ये भारत पे कब्जा वापस कर पाए। और क्या हुआ, जो ब्रिटिश एम्पायर था, अर्थात अंग्रेजों का राज्य जो है, वो हमारे पास से बहुत ज्यादा ताकत रखता है, पैसों में भी, मटेरियल में भी, मैन पावर में भी, हर चीज में उनके पास हमसे ज्यादा अच्छा था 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 मैंने कहा आज हमारे से बराबर नहीं है, याद रखिएगा। आज के इंडिया की बात करो मुझसे, हमारे आगे तो बौना है, बच्चा है ग्रेट ब्रिटेन, समझ गया ना। वो लोमड़ी आज हमारी मुट्ठी में है, समझ गए ना, क्योंकि आज इंडियंस ही हम रूल कर रहे हैं। आज हमारा ही प्राइम मिनिस्टर है ऋषि सुनक जी, आपने नाम सुना होगा, प्राइम मिनिस्टर ऑफ ब्रिटेन, सच में एक भारतीय नागरिक है। तो आज वो देश भी हमारी मुट्ठी में है, समझ गए ना। हर दिन कहते हैं ना एक समान नहीं होते हैं, कहते हैं ना, तो देखो तुम्हारे सामने है जो देश हमको गुलाम बनाया था, आज हमारे भारत का सपूत वहां पे वहां का प्राइम मिनिस्टर है। और वहां पे आज भी इंडियन आबादी बहुत ज्यादा मात्रा में, हाँ इंडियंस बहुत ज्यादा है वहां पर। चलो और बताता हूं। तो ब्रिटिशर्स ने जीत तो लिया मानता हूं, और ये मूवमेंट नेशन वाइड मूवमेंट नहीं था एक्चुअली, खास करके साउथ इंडिया में इसका स्प्रेड बहुत कम था, साउथ में वेस्ट में स्प्रेड कम था, सिंध और राजस्थान को तो पता ही नहीं था। ये दो ऐसे स्टेट थे, पहले सिंध भी इंडिया में था, अभी आजकल पाकिस्तान में, इनको तो पता ही नहीं था कि देश में क्या चल रहा है। और बल्कि नेपाल ने तो उल्टा मदद भी की थी ब्रिटिश की, और बॉम्बे और मद्रास की आर्मी ने भी ब्रिटिश की मदद की थी। देखा, तो सिंध राजस्थान को पता ही नहीं है कि देश में लड़ाई चल रही है, First War of Independence चल रहा है। और कुछ इंडियन स्टेट्स बिग जमींदार ने भी मूवमेंट को ज्वाइन करने से मना कर दिया था। कुछ एग्जांपल देता हूं, चेन्नई हो गई, मुंबई हो गया, है ना, कोलकाता हो गया। यहाँ के जो मनी लेंडर्स थे इन्होंने क्या किया, ब्रिटिशर्स को सपोर्ट किया, पैसे से सपोर्ट किया, समझ गए। बहुत सारे एजुकेटेड इंडियंस नहीं चाहते थे कि देश में अपराइजिंग हो, सोच लीजिए। और लास्ट में the uprising was suppose to begin in May, but क्योंकि अपराइजिंग सडन थी और ग्रीस कार्ट्रिज का इंसिडेंट अचानक हो गया, इमीडिएट कॉज हो गया, एक विस्फोट हो गया अचानक देश में, ये जो मंगल पांडे वाला केस था, इससे अचानक क्या हो गया, ये ये वॉर शुरू हो गया। तो इस वॉर के बारे में कहा गया है, मैंने कहा हमारे देश के जो राइटर्स हैं, महान लेखक हैं, उन्होंने इसे बोला है हमेशा कि ये एक ऐसा वॉर था जिसे हम कह सकते हैं आजादी की लड़ाई। पर मैंने कहा अंग्रेज कभी भी इसको वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस नहीं माने, they never held it as a war of independence. क्यों? उन्होंने क्यों नहीं माना? क्योंकि उनको लगा सिर्फ सिपाही इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और हमने क्यों माना? इंडियन हिस्टोरियंस ने इसे कहा कि ये वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है, ये अपराइजिंग है। क्यों? क्या रीजन दिया? क्योंकि फर्स्ट मास अपराइजिंग था, भारत के हर समाज के लोग, हर सेक्शन के लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, अंग्रेजों से मुकाबला करते हैं, क्योंकि उन सबका दुश्मन एक है। अब वो चाहे फार्मर्स हो, चाहे लैंडलॉर्ड्स हो, हाँ वो पीजेंट्स हो, मिडिल मैन हो और सैनिक हो, सबने अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी। और क्या हुआ? It paved the way for the rise of modern national movement. और इसके बाद तो मैंने कहा देश प्रेम की अलग ज्योति, एक अलग देश प्रेम जो भारत में नेशनलिज्म है वो जन्म ले लेगा। हाँ, इसके बाद के चैप्टर्स आप पढ़ेंगे, ग्रोथ ऑफ नेशनलिज्म। चलिए, तो this brings to the end of the entire chapter as per the latest syllabus of twenty 2024। और मैं आपको यकीन दिला देता हूं कि इसी एक्साइटमेंट के साथ, इसी एनर्जी के साथ आपको सारे लेसन्स मिलेंगे और यही मिलेंगे। हाँ, अगले वीडियोस को आप कुछ समय बाद देखेंगे इसी जगह पोस्ट होता हुआ, और आपके लिए SirTarunrupani एकदम नए तरीके से, एक नए कंसेप्ट के साथ सारे लेसन वीडियोस ला रहे हैं। और आपसे कहूंगा, अगर आपने चैनल में ज्वाइन नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन में आपको दे दे रहा हूं मैं लिंक, हमारे, अ, व्हाट्सएप का भी लिंक दे देता हूं। अगर आप व्हाट्सएप पे हैं तो व्हाट्सएप पे आ सकते हैं, जहां आपको सारे नए लेसन्स, वीडियोस, उनके बारे में डिटेल मिलने वाला है। कहां? इसी, इसी, इसी के डिस्क्रिप्शन में। हाँ, और आपको देता हूं TELEGRAM CHANNEL हमारा, जहां पर आपको नोट्स भी मिल जाएंगे। और हमारे ऐप के बारे में तो एकदम मत भूलिएगा। ऐप का नाम होगा SirTarunrupani, प्ले स्टोर में अवेलेबल है, इवन गूगल प्ले स्टोर या आप एप्पल के ऐप स्टोर से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप में क्या मिलने वाला है? इसमें फ्री स्टडी मटेरियल। क्या ध्यान से सुनिएगा, कीवर्ड है फ्री स्टडी मटेरियल, जहां पे ढेर सारे फ्री कंटेंट्स आपके लिए अपलोडेड हैं। चलिए मिलते हैं, बाय, टेक केयर एंड।